हेलो डियर श्टुएंट इस प्रोफेसर विसाल गुपता आप टूदेश टॉपिक इस एर आडवन्टेस आफ ए बिजनेस या बेनिफिट आफ ए बिजनेस भी जिसको हम बोल सकते हैं बट विफोर गूइंग ओन देट पॉइंट वी मस्ट अंडेस्टेंड वर्ट इस एक वर्ड का मतले भी होता है इलेक्ट्रोनिक मिन्स इलेक्ट्रोनिक बिजनेस लिसन अभी आजकल न्यू मॉडन एरा है जहां पर हर एक चीज ऑनलाइन हो रही है चाहें वो टीचिंग हो आपने सुना होगा इलेर्निंग चाहें कुछ भी हो उसी तरीके से हमारे बिजनेस को भी मॉडनाइस करने के लिए इलेक्ट्रोन और e-commerce से आया तो simple funda e-business का इतना सा है कि आज की business को internet पे लाना internet से connect करना that is known as e-business e-business connect to the processor and to the people from internet मतलब internet के through customer और processor को connect करने के system को हम क्या बोलते हैं e-business बोलते हैं हमें दुकान पर जाने कोई जरूत नहीं हमारे मोबाइल पर हम एक क्लिक पर हम कोई भी सामान बाइंग कर सकते हैं 24 गंटे साथ के साथ दिन हफ्ते के कभी भी एनी टाइम यू कन बाइंग यू कन डू बाइंग एंड सेलिंग इन यूर e-business तो आपका e-business का ही रहा easy to communication बातचीत करना असान है customer से आज इसको हम direct communication भी बोल सकते हैं easy payment payment करना असान है less physical place space हमें space की जरूत कम परती है moment towards paperless society हम अपने society वो paperless बना सकते है speed काम बहुत fast होता है एक mouse click पे सारा काम हो जाता है low investment पैसा खर्च करने की ज़ारा ज़रूत नहीं होती है global access एक जगा बैठे बेट हैं पूरे दुनिया का business control कर सकते है direct communication this is again the same thing आप directly क्या कर सकते है सामने वाले से बातचीत कर सकते है support of the government आपको पता है online digital इंडिया online के लिए government बहुत सारे support कर रही है तो इस business को government का भी बहुत सारा support मिलता है पहला advantage यहाँ पर है easy to setup setup मतला start करना इस business को start करना बहुत ही आसान काम है simple fund है अभी example में बोलता हो चलिए अभी मानले दो person है एक person है और एक person भी person ही अपना classes चालू करेगा जगे ढूड़ेगा वहाँ पे benches furniture वगरगा बंदोबस करेगा वहाँ पे AC वगरगा बंदोबस करेगा कितना time जाएगा कितना पैसा जाएगा सब होगा तो काफी डिफिकल्ड काम हो जाएगा वहीं पर दूसरा person कोई person भी है उसने अपना एक system चालू किया electronic system करता गिरता है अभी example आप एक class चालू करने जा रहे हैं जैसे example कि मैंने आपको बताया कि online अभी आप जगे का बंदोबस करेंगे लाखो रुपए खर्च होंगे फरनीशिंग अगरा means you have to pay lakhs of rupees but when you will go for e-learning और e-sources then you can do it in within some thousand rupees तो यहाँ पे होगे आपका it is easy to set up as compared to traditional business because it is affordable to entrepreneur has ability to open small business with minimum cost कोई भी बंदा एक छोटा मोटा online business कम cost के साथ में start कर सकता इसमें cost ज्यादा नहीं लगता जबकि traditional business को चलाने के लिए उसको start करने के लिए बहुत सारे cost लगते तो इस point का simple मतलब यह है कि इस business को start करना बहुत ही आसान है इसमें कोई भी difficulty न नहीं आती है next easy communication easy communication करना बहुत ही आसान हो जाता है you can see here web facility direct communication between buyer and seller simple seller के पास आपका सारा detail होता है email id आपका contact number वह आपको directly telephone कर सकता है call कर सकता है email कर सकता है आपका response जानने के लिए पूटक के बारे में कुछ भी देखें देखें easily contact you तो यहाँ पर जो middleman का जो delay होता है जो problem होता है simple बात आपके पास contact है आपको जब चीए आप call कर सकते है what is the problem in the product आप आसानी से पता कर सकते तो इस तरीकी से यहाँ पर communication buyer और seller के बीचे बहुत ही आसान हो जाता है this is a very easy point easy or we can say that direct payment बहुत आसान payment होता online payment कोई आपको bank से पैसा विड्रा करने जोड़त नहीं कुछ नहीं है आपको पैसा कायरी करने जोड़त नहीं है आपको क्या करना है only there will be few finger steps with that you can make any payment example आपने देखा होगा Google पे है आपका debit card credit card किसी कि तुरू आप आसानी से payment कर सकते see the payment in e-business is done by credit card fund transfer and many sources are available which work 24 hours so आप इसमें आसानी से अपना payment कर सकते तिस पॉइंट का मतलब इतना सा है कि आप easy payment किसी भी सामान के purchasing का कर सकते इसमें कोई भी आपको problem नहीं आता है next less physical space physical space मतलो जगे की जोड़त आपको online business है बहुत कम जगे की ज़़त परती है आप नीचे देख सकते हैं एक छोटा साइड में आपने जगे ले लिया computer ले लिया अपना earphone लगा लिया matter finish उतने में आप बैठे बैठे वहाँ पर अपने mouse क्लिक के थुरू सारा काम कर सकते हैं मैं आपस से वही same example repeat करना चाहूंगा एक teacher ने class चालू किया जहाँ आप उसे traditional तोर पर class चालू किया तो उसको अगर 100 बच्चे पढ़ाने तो उतने के लिए जगें का बंदोबस करना है सारा बंदोबस उसको करना पड़ेगा काफी सारा जगें office वगर सब करना पड़ेगा बट वहीं पर एक दूसरा person जो online teaching कर रहा है तो कूछ नहीं करना उसको एक computer लेना उसको रखना है टेबल के उपर या laptop रखना है टेबल के उपर रखना है मैटर खतम वहां से बैठे बैठे हो 100 नहीं तौन सो लेक्स स्टुडेंट्स को भी पढ़ा सकता है इंसोर्ट वहां पर अगर आप online के अंदर जाते हैं तो आपको space की ज़रूरत ज्यादा नहीं होती जैसे online business करते तो आपको कुछ भी सामान रखने रखने का बंदोबस नहीं करना है simple funda है कि आपको खाली pick website पर डालनी है order आएगा डायेगली आपको लाजिस्टिक डिपार्टमेंट को forward करना है डायेगली आपको डिईलर को contact करना ओडिलर उनको सामान भेध देगा इन सोर्ट क्वालिफाइड टेक्निकल प्रोफेसर प्रोफेसनल्स फॉर सक्सेस्फुल ऑपरेशन ऑफ इबिजनस खाली आपको क्या है एक क्वालिफाइड अच्छा टेक्निकल परसन की जरूत है जो प्रॉपर्ली समझ सके टेक्लोजी को बस उससे अद आपको जरूत नहीं है जो भी less of paperless society paperless society मतलब paper use itna그 कम से कम करने का recurring modern economy, in modern economy we are trying to reduce the use of paper, because this is also this is good for environment and this is also easy for us, so online business e-business definitely reduce to the requirement of paperwork you can see here use of internet has considerably reduce the dependence on the paperwork दस recording and referencing of the information has become easy simple है पहले इतना सारा बील इतना सारा चाला नाजिकल सब online रखा हुआ कोई भी paper work वाज़िश्ट रोगर maintain करने की ज़रुरत नहीं होती तो इससे हमारा paperwork हमारा confusion काफी कम हो जाता है speed आपको यह बात तो मानने पड़ेगी कि online speed काफी जाधा होती है अगले साल मिला पता नहीं मिला की नहीं मिला हो भी कुछ पता नहीं लेकिन जब से आपको online system आई you know that whatsapp यहाँ पे click किया वहाँ पे सामने message पहुँच गया email यहाँ पे click किया वहाँ पे सामने message पहुँच गया तो same thing in your business also your speed of your business is very fast on only one click you can get many information example अभी अभी जाते मार्केट में पता करते देखते पूछते दस दुकान पे घुमते दस वराइटी डूडते online में कुछ ने एक click किया you can get your prices you can get your quality everything over there this benefit become all the more attractive when it comes to the information but much of the buying or selling involves exchange of information and internet allows at the click of mouse next low investment cost है तो मैं आपको starting में cover कर चुका हूँ आप traditional जबाने का business चालू करने जाएंगे आपको लेंड का बंदोबस करना पड़ेगा लेपर कैप्टर इंटर्विस सब कुछ बंदोबस करना पड़ेगा जबकि आपके online business में आपको कोई बहुत ज़्यादा space बहुत ज़्यादा investment की ज़रूत नहीं होती है कि small business में भी इस business को आसानी से चालू कर सकता आपके traditional business से कंपेर में काफी ज़्यादा कम इसका कॉस्ट होता है मतला आप एक वेबसाइट डेवलप की एक कंप्यूटर रखा घर पर आपका बिजनेस चालू जाता तो इसमें investment की खर्चे बहुत ही कम होते हैं तो इस बिजनेस में investment बहुत ही थोड़ा सा लगता है ग्लोबल एक्सेस देखिए आपका traditional business जो था उसका एक्सेस एक्सेस में पहुंच बहुत लोकल होती है जैसे एक्जामपल आपने एक किराना इस्टोर खोला बहुत होगा आपके local area के लोगों आप ख़जने आएंगे आपने class चालू के डेशन सिस्टम बहुत होगा आपके इन्टरनेशन लेवल पर कोई भी buying and selling का काम कर सकता है क्यों क्योंकि आप face to face interaction की ज़रुद नहीं होती है बापस बोल दों आप face to face interaction की ज़रुद नहीं होती है ठेडिशनल बिजन से face to face interaction की ज़रुद आपने सामने रहेंगे तो ही business होगा आप लेकिन आप लाइन बिजनस म वैसन है किन करें नियुकुोट कर Серगे मेनpping हुए स्धाल और उस्थ युप खाल या भूट है इस दिन साड़ल अनौ श्राद सेलं अगर पटर मिजसेथं फट्रांट करेंगे in between buyer and seller because customer will give feedback to the seller seller will improve the product and there definitely there will be relationship in buyer and seller which will be beneficial for the business simple है कोई भी दिक्कत है customer supplier को बोलेगा भाई यह problem है product के अंदर supplier उसे solve करके देगा और supplier contact करेगा customer से feedback लेगा भाई product में कुछ problem है customer को भी अच्छा लगया इस तरीके से उनके बीच में एक अच्छा सा relationship maintain हो जाएगा because traditional business possible नहीं है सबके घर पर जाके पूछ पाना हां लेकिन online business सबका contact सबका email सबकुछ है एक click कि आपको सबके घर पर email पहुंच जाएगा और वो सामने आपको फिडबेक देगा तो इस तरीके से आपका और customer का relationship maintain हाँ पर होता है publicity और we can say that advertisement देखिए traditional business में publicity काफे ज़्यारा difficult है क्या करोगे बहुत करोगे holding लगवाओगे बैनर लगवाओगे पैंप्लेट बटवाओगे बहुत बटवाओगे अपने किलोमेटर दो किलोमेटर दस किलोमेटर तक but in your online business this is very easy you can reach all over the world आप देख सकते हो Facebook पर advertisement आते रहते हैं आप क्लिक करोगे और advertisement ओपन होगा YouTube पर advertisement आते रहते हैं मतलब in short आपके यी business में आसानी से आप अपना publicity all over world ग्लोबल लेवल पर कर सकते हैं और आपको इसली ग्लोबल लेवल मार्केटिंग मिल सकता है थोड़ो दर www means worldwide वेव के थुरू आप आसानी से अपना घर पर बैठे बैठे अपना सामान पूरे दुनिया में बेश सकते हैं पूरे दुनिया में आपके पोड़क को लोग जानेंगे अब example अभी कोई teacher ये एक class में बैठके lecture दे रहा है उसको कोई नहीं उसको खाले हो class के बच्चे या local ही रग बच्चे जाने हैं बट अगर कोई teacher अपना online content put कर रहा है all over world उसको सब लोग जान सकते सब लोग उसको पैचान सकते हैं same thing यहाँ पर है कि अगर आप online business करेंगे तो आप आसानी से पूरी दुनिया में अपनी पहुंच अपनी publicity अपना advertisement कर सकते हैं support of government देखिए government भी चाहती है कि छोटे मोटे बिजने चोड़े बिजने हमारे इंडिया के अंदर बहुत सारी चालू हो और खासकर यह बिजने के अंदर कौस्ट भी कम लगता है प्रॉफिट भी अच्छा है इसली आप अविलेबल है इसली काम हो सकता है सर्वीस अच्छी होती तो गवर्मेंट ऑल्सू सपोर्ट टू इस टाइप अपने सुना होगा digital इंडिया तो इस तरीके से आपकी गवर्मेंट आपको बहुत सारे online बिजनेस के लिए help करती है इन को चलाना बहुत ही स्टार्ट करना बहुत ही आसान है इसी कम्मिनिकेशन मतलब डारिक ऑल्स्वाला पॉइंट भी सेम रिपीटेड हो गया बाइंट इसी कम्मिनिकेशन होता है इसीट अपको सामान रखने के ज्यादा जगे यरुवत नहीं होती है मोमेंट टूट्स पेप लेस की तरफ बढ़ रहे हैं मतलब इसमें ज़्यादा पेपर वर्क वोगर नहीं होता है सब इंफार्मेशन आलाइन होता है स्पीड काम की स्पीड काफी होती है एक माउस के लिग पर आप सारे इंफार्मेशन ले सकते हैं लो इंवेश्टमेंट रिक्वार्मेंट आपको इंवेश्टमेंट की जवरत काफी कम होती है गलोबल एक्सेस आप पूरे दुनिया में कहीं पर भी अपना बिजनस कर सकते हैं यहाँ पर एक जगा बैठे बैठे डियरेक्ट कम्मुनिकेशन जैसा मैंने आपको बोला इस टाइप के बिजनस में खर्चे काफी कम होते हैं काफी एफेक्टिव हैं काफी फास्ट हैं पेपर लेस हैं इन सब चीजों के वज़े से गवर्मेंट में टाइप के बिजनस को बहुत सारा सपोर्ट करती है I hope you have enjoyed and learned many thing from this video still if you have any doubt you can ask me in the comment I will solve your doubt and if there is any suggestion you can put in the comment I will apply from the next video thank you very much to all of you for watching the video